Sources का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Sources जो है वो सोर्स का प्लूरल होता है, यानी कि एक से ज़्यादा सोर्स को हम Sources कहते हैं। और सोर्स का अर्थ होता है स्रोत, सूत्र, प्रथम कारण, उद्भव स्थान। उद्भव स्थान का मतलब होता है कि जहाँ से कोई चीज़ निकलती है या शुरू होती है, जैसे कोई नदी जहाँ से बनना शुरू होती है तो उसको उसका उद्भव स्थान कहते हैं। इसके अलावा इसका अर्थ होता है जड़, आदि। आदि का मतलब होता है शुरुआत, मूल, साधन या मूल कारण। तो एक से ज़्यादा हम स्रोतों को, सूत्रों, प्रथम कारणों, उद्भव स्थानों या मूल कारणों को Sources कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसने अपनी पुस्तक के लिए कई स्रोतों का हवाला दिया, तो आप कहेंगे he cited many sources for his book. He cited many sources for his book. या अगर आप ये कहना चाहें कि शोध का उद्देश्य नए खाद्य स्रोतों की खोज करना है, तो आप कहेंगे the aim of the research is to find new food sources. The aim of the research is to find new food sources. या अगर आप ये कहना चाहें कि उन्हें अपना पैसा विभिन्न स्रोतों से मिलता है, तो आप कहेंगे they get their money from various sources. They get their money from various sources.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।